तो नमस्कार, एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हो गए हैं मैच नंबर 30 के फैंटेसी टिप्स लेकर कि किन किन खिलाड़ियों पर आप दाव लगा सकते हैं जो राजस्थान और केकेआर के बीच होने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले आप ये देखें कि दोनों टीमें शानदार हैं, दोनों टीमें बढ़िया खेल रही हैं। खिलाड़ियों का ये देखें खिलाड़ियों का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, तो उसके आधार पर ही मैं आप लोगों को आ, फैंटेसी टिप्स बताने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले विकेट कीपर आप लोग तलाशते हैं, तो विकेट कीपर के तौर पर इधर शेल्डन जैक्सन है, इधर संजू सैमसन है, तो जाहिर तौर पर संजू सैमसन को आप रखेंगे, शेल्डन जैक्सन उस तरीके की फॉर्म में नहीं है, तो संजू सैमसन बेहतर है, तो इसलिए विकेट कीपर के तौर पर संजू सैमसन को आप रखेंगे। अब बात आती है बल्लेबाजी की। देखिए, जोस बटलर को तो आप पक्का रखेंगे, मैं मना करूंगा तब भी आप रख लेंगे, मेरी तो मानेंगे नहीं, इसीलिए जोस बटलर को तो आप रखेंगे रखेंगे। उधर से आप डुसेन को रख लेना। अब मेरे हिसाब से खिलाड़ी ज़्यादा दिन तक शांत रहने वाला नहीं है, शायद बल्ला चलेगा यार डुसेन का, मुझे लग रहा है कि शायद बल्ला चलने वाला है। आ, तो जोस बटलर, संजू सैमसन, डुसेन, ये ऊपर के तीन बल्लेबाज हो गए। इधर से आप आ, मेरे हिसाब से फिंच भी ज़्यादा दिन तक चुपचाप बैठने वाले नहीं है, आ, शानदार खिलाड़ी हैं। और मेरे हिसाब से देखिए बात सारी क्या है ना, यहाँ पर परेशानी एक है कि राजस्थान के खिलाफ जब आएंगे ट्रेंट बोल्ट, क्योंकि अगले मैच में शायद वापस आ जाएंगे, तो ट्रेंट बोल्ट के सामने शायद फिंच फंसते हुए नजर आए, क्योंकि उनकी जो शुरुआत की स्विंग है ना ट्रेंट बोल्ट की, वो हो सकता है कि फिंच को परेशान कर दे। आ, तो मेरे हिसाब से आप यहाँ पर थोड़ा सोच समझ कर ध्यान दें आ, कि फिंच और वेंकटेश अय्यर दोनों में से शायद मेरे हिसाब से फिंच फंस जाएंगे, वेंकटेश अय्यर पर शायद आप दाव लगा दें तो बेहतर होगा मेरे हिसाब से। नीतीश राणा को आप जरूर रखें, क्योंकि नीतीश राणा फॉर्म में है, बेहतर खेल रहे हैं इस वक्त। और उसके बाद में आप रसल को रखें, तो आपके खिलाड़ी हो गए वेंकटेश अय्यर, उसके बाद में श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा और रसल, ये ऊपर के चार खिलाड़ी आपके हो गए हैं। वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा और रसल, ये हो गए हैं। इधर से आपके जोस बटलर, संजू सैमसन, डुसेन और यहाँ से आप रख सकते हैं हेटमार। हेटमार लगातार अच्छा मैच, लगातार पिछले कुछ मैचों से बेहतर कर रहे हैं। तो चार बल्लेबाज इधर से हो गए हैं, चार बल्लेबाज आपके इधर से हो गए हैं। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ को आपको अब गेंदबाज करना है। आठ खिलाड़ी आप हो गए हैं, तीन खिलाड़ी आपको और चुनने हैं। तीन खिलाड़ी के तौर पर देखिए, अब सबसे बड़ी बात क्या है, आप एक चीज़ हमेशा याद रखना, मैं क्योंकि फैंटेसी टिप्स आपको बताता हूँ, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि कौन कौन खिलाड़ियों ने पिछले कुछ मैचेज में बेहतर प्रदर्शन किया है, कौन कौन से खिलाड़ी पिछले कुछ मैचेस से नहीं चल रहे हैं। जो एक मैच पहले शायद बेकार प्रदर्शन किया था, ऐसा होता है कभी कभी कि अगले मैच में वो धमाकेदार प्रदर्शन कर देता है। तो ये चीज़ें भी आप जरूर देखें जब आप अपनी फैंटेसी टीम बनाएं, थोड़ा सा होमवर्क करें, थोड़ा सा टीमों को देखें, पिछले मैच में किस खिलाड़ी ने कैसा प्रदर्शन किया है ये जरूर देखें, आ, क्योंकि हो सकता है कभी कभी अगले मैच में फिर वो खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। आ, तो देखिए मेरे हिसाब से उमेश यादव को अपनी टीम में आप जरूर रखें, उमेश यादव को अपनी टीम में आप जरूर रखें पक्का। आ, तो आपके पास क्या हो गए, एक दो तीन आ, चार पाँच खिलाड़ी आपके पास केकेआर की तरफ से हुए हैं, और अभी एक दो तीन चार, चार खिलाड़ी आपके हुए हैं आरआर की तरफ से। तो आरआर की तरफ से आप देखिए अगर ट्रेंट बोल्ट आ जाएंगे तो ट्रेंट बोल्ट को तो आप जरूर रखेंगे। ट्रेंट बोल्ट अगर आ जाएंगे तो ये टॉस का इंतजार करें, टॉस का इंतजार करें, ट्रेंट बोल्ट को जरूर ले लेना, ट्रेंट बोल्ट आएंगे। और चहल, चहल हर मैच में विकेट ले रहे हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि जहां पर मैचेज हो रहे हैं वहां पर बीच के ओवर्स में स्पिनर्स को मदद भी मिल रही है, इसलिए एक स्पिनर को अपने पास जरूर रखें। और इधर से आप सुनील नरेन को रख सकते हैं, क्योंकि सुनील नरेन लगातार विकेट भी चटका रहे हैं, विकेट ले रहे हैं। तो ये एक आपकी प्लेइंग इलेवन हो जाएगी। वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा, सुनील नरेन, आंद्रे रसेल, उमेश यादव, ये इधर से हो सकते हैं। Jos Buttler, Sanju Samson, Dussen, Hetmyer चार हो गए हैं। उसके बाद में यजुवेंद्र चहल और ट्रेंट बोल्ट, तो एक दो, आ, उसके बाद में हेटमायर तीन, डुसेन चार, संजू सैमसन पाँच और जोस बटलर छः। छः के बाद वेंकटेश अय्यर सात, श्रेयस अय्यर आठ, नीतीश राणा नौ, नरेन दस और उधर से उमेश यादव फिर आपको रखने पड़ेंगे ग्यारह। रसल, शायद रसल को मत लेना, क्योंकि रसल ने पिछले मैच में बेहतर बल्लेबाजी की है, बेहतर पॉइंट दिए थे। तो हर मैच में नहीं होता है कि हर मैच में खिलाड़ी बेहतर पॉइंट देता है, हो सकता है रसल आपको धोखा दे दे। तो यहाँ पर ये भी चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है। जब मैं आपको फैंटेसी टिप्स बताता हूँ तो टिप्स में ये भी चीज़ें ध्यान रखनी होती है कि खिलाड़ी कभी कभी आपको धोखा भी दे देता है, तो ये चीज़ें भी देखें। तो उमेश यादव पर आप दाव लगा देंगे तो बेहतर होगा। ये मेरी फैंटेसी टिप्स है। विकेट कीपर के तौर पर संजू सैमसन को आप जरूर रख लेना। आ, तो ये आ, मेरे ग्यारह खिलाड़ी हैं। ट्रेंट बोल्ट को टॉस का इंतजार करें, टॉस के इंतजार के बाद ट्रेंट बोल्ट वापस आ जाएंगे तो ट्रेंट बोल्ट को अपनी टीम में जरूर ले लेना, क्योंकि स्विंग गेंदबाज हैं और शुरुआत में हो सकता है कि विकेट चटका दें, केकेआर पर भारी पड़ सकते हैं ट्रेंट बोल्ट। शुरुआत में मैं इसीलिए फिंच को आ, नहीं ले रहा हूँ, मैं इसीलिए फिंच को नहीं ले रहा हूँ। अगर ट्रेंट बोल्ट आ जाते हैं तो जो राइट हैंडर बल्लेबाज हैं उनके सामने बहुत घातक साबित होते हैं ट्रेंट बोल्ट। केएल राहुल का वो बोल्ड आपको याद होगा किस तरीके से बोल्ड किया था केएल राहुल को। तो राइट हैंडर बल्लेबाजों के लिए बहुत घातक घातक होते हैं ट्रेंट बोल्ट, इसीलिए मैं वेंकटेश अय्यर को बोल रहा हूँ कि लेफ्ट हैंडर है वेंकटेश अय्यर। तो ये एक प्लेइंग इलेवन है। प्लेइंग इलेवन आप बनाने से पहले, जब फैंटेसी टीम बनाते हैं उससे पहले आप विपक्षी टीम के गेंदबाजों को जरूर देखें, उनकी फॉर्म जरूर देखें, ये जरूर ध्यान रखें, उनको थोड़ा सा पढ़ें उन गेंदबाजों को किस तरीके के गेंदबाज हैं। आ, तो ये एक मेरी फैंटेसी टीम है। आपको हमारी टीम कैसी लगी, अपनी टीम भी आप हमें कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम तमाम खबरें क्रिकेट जगत की आप लोगों तक पहुंचाते हैं। आप बस सपोर्ट करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you.